हेलो दोस्तों, मैं आपका फिर से स्वागत करती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और क्रंची और क्रिस्पी नाश्ता। तो ये नाश्ता आप पाँच मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं, बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी है। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप गेहूं का आटा लिया है। तो आप ये नाश्ता मैदे से भी बना सकते हैं। तो एक कप मैंने आटा लिया है। अब आटे में हम क्या करेंगे कि दो उबले हुए आलू को कद्दूकस कर लेंगे। तो कद्दूकस करके आलू को डालिएगा ताकि लम्स या गुठलियाँ ना हो। तो मैंने यहाँ दो उबले हुए आलू का इस्तेमाल किया है। तो इस तरीके से हम कद्दूकस कर लेंगे और कद्दूकस करने के बाद अब हम बाकी चीज़ें ऐड कर लेते हैं। तो बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डाल देते हैं। नमक इसमें हम स्वाद के अनुसार डाल देंगे। तो एक छोटा चम्मच मैंने नमक डाला है। एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे जीरा। एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे अजवाइन, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा नाश्ते का। और एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे इसमें चाट मसाला। और एक चम्मच हम डाल देंगे रेड चिली फ्लेक्स। तो एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें डाला है। और एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे ऑरिगेनो। तो ऑरिगेनो का टेस्ट बच्चों को बहुत ही पसंद आता है, तो है तो आप ज़रूर डालिएगा। और थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे कसूरी मेथी। और बस अच्छे से हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो बस आलू में ही आटा अच्छे से लग जाता है, अच्छे से बिल्कुल डो के फॉर्म में आ जाता है। तो इसे हमें बिल्कुल आटे की तरह गूँथ लेना है। जैसे हम नॉर्मल चपाती के लिए आटा लगाते हैं तो बिल्कुल हमें आटा उसी तरीके से लगाना है और इसमें आपको पानी बिल्कुल नहीं लगेगी। तो अच्छे से हाथों से मसलते हुए, पंच लगाते हुए आप इसे गूँथ लीजिएगा। तो देखिए आटा हमारा अच्छे से लग गया है। देखिए काफ़ी अच्छे से चिकना अब इसे हम कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा सा इसे हम चिकना कर लेंगे। तो बहुत अच्छे से लग गया है आटा बिल्कुल डो की तरह। देखिए तो आटा हमारा लग चुका है। तो अब इसके हम दो हिस्से कर लेंगे। तो इस तरीके से हम गोल गोल कर लेंगे ताकि हमारा नाश्ता बनाने में आसानी हो। तो देखिए मैंने दो गोल कर लिया है। तो अब हम इसमें से एक लोई ले लेंगे और इस तरीके से एक चॉपर बोर्ड पे रख देंगे और थोड़ा सा इसके ऊपर हम आटा लगा लेंगे ताकि इसे हमें बेलने में आसानी हो, ये चिपके ना। तो अच्छे से हम आटा थोड़ा लगा लेंगे और बस इसे हम बेल लेंगे। तो इसे हमें बिल्कुल बड़े साइज़ में बेलना है, बिल्कुल पतला बेलना है और बिल्कुल बड़ा बेलना है। तो देखिए जैसे कि आप इस तरीके से बेल लीजिएगा, काफ़ी अच्छे से बेल लेंगे इसे हम। देखिए आपको जैसा डिज़ाइन बनाना हो आप उस तरीके का ये नाश्ते का डिज़ाइन काट सकते हैं। तो साइड से हम इस तरीके से हम कट कर लेंगे।
ऊपर से भी हम इस तरीके से कट कर लेंगे, साइड से भी हम कट कर लेंगे और नीचे से भी हम इस तरीके से काट लेंगे और बीच से हम एक कट लगाएंगे और साइड साइड से बिल्कुल पतला पतला स्ट्रिप के जैसा हम इस नाश्ते को काट लेंगे। देखिए जैसे कि आप देख रहे होंगे, तो इस तरीके से हम नाश्ते को बना रहे हैं। आपको जैसा डिज़ाइन बनाना हो आप उस तरीके से नाश्ता काट लीजिएगा। तो देखिए मैंने इस तरीके से सारा नाश्ता कट कर लिया है। देखिए इस तरीके से हम काट लेंगे। ये नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनता है अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो। देखिए तो इस तरीके से हम तो सारे कटे हुए नाश्ते को हम अलग-अलग कर लेंगे और अलग करने के बाद मैंने प्लेट में रख लिया है। तो इस तरीके से हम नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने। तो तेल को मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तेल को आप मीडियम टू लो फ्लेम पे तेल को गर्म करके इस नाश्ते को डालिएगा। हाई फ्लेम पे तेल को गर्म बिल्कुल मत करिएगा, नहीं तो आपके नाश्ते ऊपर से जल्दी से लाल हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, क्रिस्पी नहीं होंगे। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो एक एक करके हम नाश्ता तेल में डाल देंगे और नीचे से जैसे ही लगेगा आपको कि लाल हो गया है तो बस आप इसे पलट लीजिएगा। और इसे फ्राई होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, डेढ़ से दो मिनट में ये काफ़ी क्रिस्पी नाश्ता हो जाता है। और इसे फ्राई आप बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे आप इसे फ्राई कीजिएगा, तभी आपके नाश्ते क्रिस्पी बनेंगे। तो देखिए दो मिनट हो चुका है और मैंने इसे बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई किया है और ये नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी बना है। तो देखिए काफ़ी प्यारा कलर आ गया है। तो बस अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से एक बार नाश्ता ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही चटपटा बनता है ये नाश्ता। और बाकी बचे हुए नाश्ते को भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे और इसे भी हमें गोल्डन होने तक फ्राई करना है। और गैस का फ्लेम आप बिल्कुल लो टू मीडियम रखिएगा, तो तभी आपके नाश्ते बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। और नीचे से जैसे लाल हो जाएगा इसे हम पलट लेंगे। और देखिए दूसरा बैच भी हमारे नाश्ता का फ्राई हो चुका है, काफ़ी प्यारा कलर आ गया है। तो इसे भी हम निकाल लेते हैं और चलते हैं गर्मा गर्म नाश्ते को सर्व कर लेने। और ये लीजिए नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया है बिल्कुल पाँच मिनट में। इससे ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगता है। बहुत ही टेस्टी और चटपटा और क्रिस्पी तो होता ही है। तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी है। तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो शाम के समय में आपको अगर कोई छोटी-मोटी भूख सता रही है तो फटाफट से आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं और चाय के साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.